नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब वीडियो क्लास में। यह वीडियो बिहार बोर्ड कक्षा नौ के गणित विषय पर है, जिसमें आज हम लोग अध्याय दो bahupad के तीसरे भाग का अध्ययन करेंगे, जिसमें आज हम लोग seshfal pramey को समझेंगे अच्छे से और अंत में प्रश्नावली दो दशमलव तीन का हल भी करेंगे। इसे ऊपर के सभी टॉपिक्स को और सभी प्रश्नावली को मैं इसी तरह वीडियो के माध्यम से समझा चुका हूँ, अच्छे से एक एक प्रश्नों को हल कर चुका हूँ, जिसे आप मेरे चैनल के नाइन्थ क्लास के गणित वाले प्लेलिस्ट में जाकर पढ़ सकते हैं। तो हम चलते हैं आगे seshfal pramey पर। यह है आपका अध्याय दो bahupad, जिसको इंग्लिश में कहते हैं polynomials. इसको आप पढ़ चुके थे, इसके पहले भाग में आपने पढ़ा था और प्रश्नावली दो दशमलव एक को हल भी किया था, है ना। इसके एक एक प्रश्नों को हम हल कर चुके हैं यहाँ तक। फिर उसके बाद हम bahupad के शून्यक को अच्छे समझे थे, ठीक, और उसके बाद फिर प्रश्नावली दो दशमलव दो को हल किए थे, सभी प्रश्नों को एक एक करके हम हल कर चुके थे। आज जो हमारा टॉपिक है वह है seshfal pramey. इस seshfal pramey को इंग्लिश में कहते हैं remainder theorem. इस टॉपिक के अंतर्गत आज हम लोग सीखेंगे कि एक bahupad bahupad में दूसरे bahupad से कैसे भाग देते हैं, और भाग देकर हम जैसे संख्याओं का भाग बनाते हैं वैसे ही हम बहुपदों का भी भाग हम सीखेंगे और उसमें हम भागफल और शेषफल निकालना सीखेंगे, ठीक है। और इसको सीखने के बाद फिर हम ये प्रश्नावली दो दशमलव तीन के एक एक प्रश्नों को हल भी करेंगे, ठीक है। इसमें तीन ही प्रश्न है, ठीक। अब देखिए, आप सभी ने भाग अवश्य बनाया होगा, है ना। भाग को इंग्लिश में कहते हैं डिवीजन, ठीक। इसका एक सूत्र होता है भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल जोड़ शेष। तो आप जानते होंगे तो अच्छी बात है, नहीं जानते होंगे तो इसको आप समझे और अपने कॉपी में भी लिख लें समझने के बाद। तो हम सबसे पहले इसको उदाहरण समझते हैं। जैसे मान लीजिए कोई संख्या है सात, ठीक। इस संख्या में आप जब दो से भाग देंगे, दो तिहाई छः, मतलब इस संख्या से कम जो आना चाहिए या इस संख्या के बराबर होना चाहिए, हम उस संख्या को क्या करते हैं, गुना करते हैं। तो दो तिहाई छः होगा, ठीक। और ऊपर वाले संख्या से नीचे वाले संख्या को क्या करते हैं, हम घटा देते हैं एक। अब हमको यहाँ देखना है कि यह जो एक आया यह क्या है, यही शेष है, ठीक है। इसको आप समझ लें समझ लेंगे, अपने कॉपी में भी लिख लेंगे। यह जो आपका तीन आया यह क्या है, यह भागफल है। इसको इंग्लिश में कोसेंट कहते हैं। इसको हम पढ़ा भी चुके हैं पिछले वीडियो में। यह जो सात है यह आपका भाज्य है, ठीक, इसको डिविडेंड कहते हैं इंग्लिश में। और यह जो दो है जिसे आप भाग दिए हैं यह आपका कहलाएगा भाजक, ठीक, इसको डिवाइजर कहते हैं। तो भाजक, भाज्य, भागफल और शेष क्या है आप समझ गए अच्छे से। अब आइए हम कुछ उदाहरण से बहुपदों के भाग को हम सीखते हैं। यहाँ देखिए two x square plus two x plus one, यह तीन पदों वाला एक bahupad है और यह एक्स जिसे हमको भाग करना है यह एक पद वाला bahupad है। तो देखिए हम इस तीन पद वाले bahupad में इस एक पद वाले bahupad से कैसे भाग करेंगे। तो जैसे आप भाग करते हैं वैसे ही ये आप बनाएंगे। यहाँ आपको क्या करना है, एक से भाग देना है, किसमें, इसमें भाग देना है। दो एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस वन, ठीक।
यह एकदम हल्का है, है ना, इसको आप भारी ना समझे, यह एकदम हल्का है। देखिए हम कैसे भाग देंगे। हम क्या करेंगे, हम इस एक्स से जब हम इसमें भाग देंगे, है ना, तो हम इस सिर्फ पहले पद पर ध्यान देंगे, बाकी इसके बाद क्या कौन सा पद है, क्या है क्या नहीं है, इसको हम भूल जाएंगे, सिर्फ पहले पद पर हम ध्यान देंगे। ठीक, अब हम इस एक्स में किस संख्या से गुना करें कि हमको दो एक्स स्क्वायर आ जाए। ठीक, तो जब आप दो एक्स से गुना करेंगे तो आपको क्या हो जाएगा, दो एक्स स्क्वायर। देखिए एक्स गुने दो एक्स बराबर दो एक्स स्क्वायर। ठीक है, आपको पता है भाग जब बनाते हैं तो इसको ऊपर वाले संख्या से नीचे वाले संख्या में हमको क्या करते हैं, घटाते हैं। तो जब दो एक्स स्क्वायर में से दो एक्स स्क्वायर जाएगा तो यह क्या हो जाएगा, कट के शून्य हो जाएगा। अब देखिए ऊपर से क्या उतरा हमारा, दो एक्स प्लस वन, पूरे को हम एक बार में उतार देंगे। अब फिर हम इस एक्स से इसके पहले पद पर हम दिमाग लगाएंगे। जैसे इसमें हम क्या किए थे, पहले पद में ही हम के बारे में हम सोचे थे, उसी तरह अब जो उतरा फिर उसके उसके लिए हम सिर्फ पहले पद पर ही सोचेंगे। तो एक्स से हम कितना में गुना करें कि हमको दो एक्स आ जाए, तो जब आप एक्स से दो में गुना करेंगे, ठीक, प्लस दो में गुना करेंगे तो आपको क्या आएगा, प्लस टू एक्स। अब देखिए ऊपर वाला संख्या से नीचे वाला संख्या घटता है या घटेगा तो यह क्या हो जाएगा, कट के शून्य हो जाएगा। अब क्या बच गया आपका, ऊपर से एक उतर गया, तो यही एक आपका क्या हो गया, शेष हो गया। ठीक, और यह दो एक्स प्लस दो क्या हो गया, आपका भागफल हो गया। भाज्य बराबर भाजक गुने भागफल जोड़ शेष होता है। ठीक है, तो यह भाज्य आपका क्या होगा, यह होगा two x square plus two x plus one, है ना। एक्स आपका भाजक था, ठीक, और भागफल आपका कितना आया है, दो एक्स प्लस दो आया है, प्लस वन। जब आप इस तीनों को जब जोड़ देंगे, इसको गुना करके जोड़ देंगे तो आपका यही आ जाएगा। ठीक है, देखिए इस उदाहरण में एक्स क्यूब प्लस वन है, इसमें आपको भाग देना है एक्स प्लस वन से। यह देखिए दो पदों वाला bahupad है और यह भी दो पदों वाला bahupad है, मतलब दो पदों वाले bahupad में दो पदों वाले bahupad से आपको क्या करना है, भाग देना है। तो हम जैसे भाग देते हैं वैसे ही क्या करेंगे, हम भाग देंगे। आपको भाग कितना से देना है, एक्स प्लस वन से देना है, है ना, एक्स प्लस वन से भाग देना है आपको, कितना में, एक्स क्यूब प्लस वन में, एक्स क्यूब प्लस वन। अच्छा, यह जो भाज्य आप जब लिखेंगे तो इसमें आप ध्यान रखेंगे कि यह जो भाज्य है, है ना, वह इसका जो घात है वह घटते क्रम में होना चाहिए। ठीक, अगर आप वन पहले लिख देंगे और एक्स क्यूब पहले बाद में लिखेंगे तो आपका भाग सही से नहीं बनेगा। ठीक है, तो यह जब भी आप भाज्य को लिखेंगे, कैसा भी चाहे वह कैसा भी bahupad हो, ठीक है, आप क्या करेंगे, इसका जो घात है क्यू, इसको घटते क्रम में लिखेंगे। ठीक, एक्स क्यूब फिर एक्स स्क्वायर होगा तो एक्स स्क्वायर, फिर एक्स अगर होगा तो एक्स, तब उसके बाद कोई संख्या होगा तो वैसे लिखेंगे। ठीक, ऐसा नहीं कि एक्स स्क्वायर लिख दे फिर उसके बाद एक्स क्यूब लिख दे, तो ऐसा गलती हो जाएगा।
अब देखिए हम क्या करेंगे, इसमें हम सिर्फ पहले पद से इसके पहले पद में हम गुना करते हैं, भाग देते हैं, ठीक। हम इस सभी के बारे में नहीं सोचेंगे, x plus one, x cube plus one, इसके बारे में, इस पूरे के बारे में हम नहीं सोचेंगे। जब आप पूरे के बारे में सोचेंगे तो आपसे बनेगा ही नहीं। हमको सोचना है किसके बारे में, सिर्फ इसका पहला पद, इस भाजक का पहला पद और इस भाज्य का पहला पद, ठीक। इस भा इस भाजक का पहला पद से आप कितना में गुना करेंगे कि एक्स क्यूब आ जाएगा। तो आप ध्यान दें, एक्स में एक्स स्क्वायर से जब गुना करेंगे तो आपको आ जाएगा एक्स क्यूब, ठीक है। अच्छा, अब आप जितना में भाग दिए हैं, ठीक है, उतना ही में आप क्या करेंगे, इस दूसरे पद को भी गुना कर देंगे, ठीक है। इस पहले पद से आप जितना में गुना करके यहाँ पे लिखे हैं उतना ही से क्या करेंगे आप अब इस दूसरे पद में भी गुना कर देंगे। तो जब आप एक्स स्क्वायर में प्लस वन से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। आया समझ में? ध्यान से आप समझते चलेंगे। अब देखिए हम क्या करते हैं, इस आप जब भाग बनाते हैं तो ऊपर वाला जो संख्या होता है उसमें से नीचे वाले संख्या को क्या करते हैं, हम घटाते हैं, ठीक। तो जब आप घटाएंगे तो यहाँ भी माइनस हो जाएगा, यहाँ भी प्लस है तो यहाँ भी माइनस हो जाएगा, ठीक। तो एक्स क्यूब में से एक्स क्यूब जाएगा तो यह तो कट गया, शून्य हो गया, ठीक। अब देखिए यहाँ क्या हो जाएगा, ऊपर से ये ऊपर वन है, वन, और यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। चूँकि वन में से तो एक्स स्क्वायर घटेगा नहीं तो हमको क्या करना पड़ेगा, पूरा का पूरा उतारना पड़ेगा, यानी वन माइनस एक्स स्क्वायर। अब यहाँ ध्यान दीजिए, हम आपको बता चुके हैं कि यह जब भाग देंगे तो हम क्या करेंगे, घात को घटते क्रम में लिखेंगे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, माइनस एक्स स्क्वायर और प्लस वन ऐसे लिख देंगे, ठीक। क्योंकि यह जो है ऐसे जवाब बनाएंगे तो आपका भाग नहीं बनेगा। हम क्या किए, मेरा पद यही है, इसको क्या किए हम पलट दिए, यानी इसको हम इसका जो घात है उसको घटते क्रम में कर दिए, यानी minus x square plus one. अब देखिए इस भागफल का, ये भागफल कर रहे हैं, इस भाजक का जो पहला पद है, ठीक है, इस पहले पद से फिर हम इस पहले पद के बारे में सोचेंगे कि कितना से गुना करें कि हमको इतना आ जाए, ठीक। तो इस पहले पद x में कितना से गुना करेंगे कि आपको माइनस एक्स स्क्वायर आएगा, तो आप जब माइनस एक्स से गुना करेंगे, एक्स गुने माइनस एक्स, तो यह आ जाएगा आपको माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। अच्छा, पहले पद में जितने से गुना किए हैं उतना ही अब दूसरा पद में भी गुना करना पड़ेगा, ठीक है, यही नियम है। तो माइनस एक्स गुने वन क्या हो जाएगा, माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक। अब देखिए माइनस, अब देखिए चूंकि इस पूरे संख्या में से यह संख्या आपको घटाना है तो साइन चेंज हो जाएगा, ठीक। यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस हो जाएगा, यह भी माइनस है तो यहाँ प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स स्क्वायर और प्लस एक्स स्क्वायर क्या हो गया, यह कट के ख़त्म हो गया, ठीक। अब देखिए वन प्लस एक्स हो जाएगा, ठीक, अब इसको भी आप क्या करें, घटते क्रम में लिख दे। वन प्लस एक्स है तो इसको आप क्या करें, एक्स प्लस वन कर दे। ठीक, अब देखिए यह जो भाजक है इसका जो पहला पद है उसमें आप कितना से गुना करें कि आपको एक्स आ जाए, तो आप प्लस वन से जब आप गुना करेंगे तो एक्स गुने वन आपको एक्स आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए जितना से आप गुना किए हैं, यहाँ एक्स लाए हैं, उतना ही में फिर आप दूसरे पद से भी गुना करना पड़ेगा। तो एक गुने एक कितना हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा, एक गुने एक प्लस एक। अब इस पद में से यह पद क्या होगा, घटेगा, तो यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस, यहाँ भी प्लस है तो यहाँ माइनस। एक्स में से एक्स गया शून्य, वन में से वन गया शून्य, कट के क्या हो गया, यह शून्य हो गया। यह जो शून्य है यह आपका क्या आया, यह आपका आया शेष। यह x square minus x plus one, यह क्या आया आपका, भागफल आया। ठीक, यह क्या था आपका, भाजक था। ठीक, और यह एक्स क्यूब प्लस वन जितना मैं भाग दिए हैं यह क्या है आपका, भाज्य है। ठीक है, तो बहुपदों का भाग किस प्रकार होता है उसको आप समझ चुके हैं अच्छे से। अब आइए हम लोग प्रश्नावली 2.3 के एक एक प्रश्नों को हल करते हैं। ठीक है, आपसे अनुरोध है कि आप इसके प्रश्नों को खुद से बनाने का प्रयास करें, खुद से हल करें। नहीं आपसे हल हो तब आगे वीडियो का सहारा ले। वीडियो का सहारा लेने के बाद फिर आप खुद से बनाने का प्रयत्न करें। जब तक आप अपने खुद से नहीं बनाएंगे आपको समझ में नहीं आएगा। तो देखिए पहला प्रश्न है x cube plus three x square plus three x plus one, इस बहुपद में निम्नलिखित से भाग देने पर शेषफल ज्ञात कीजिए। इस चारों से, ये पांचों से क्या करना है आपको, एक एक करके भाग देकर देखना है कि शेषफल कितना आ रहा है। ठीक, तो हम एक एक करके इसका हम हल करते हैं। पहले हम एक्स प्लस वन से भाग देते हैं, फिर एक्स माइनस एक बटा दो से भाग देंगे। वैसे ही कर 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 करके हम क्या करेंगे, पांचों से भाग देंगे और भागफल ज्ञात करेंगे। देखिए आपका पहला प्रश्न है x cube plus three x square plus three x plus one में आपको कितना से भाग देना है, एक्स प्लस वन से। तो वैसे ही हम भाग देंगे। हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसका जो पहला पद है और इसका जो पहला पद है, इसी पहले पद को पहले पद से ही हम भाग देते हैं। ठीक है, हम बाकी पदों को ध्यान में नहीं रखते हैं, हम सिर्फ पहले पद से ही हम शुरुआत करते हैं। एक्स में आप कितना से गुना करेंगे कि एक्स क्यूब आएगा, तो एक्स में आप एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब आ जाएगा। ठीक, अब जो आपको क्या करना है, जितना पहले पद से आप गुना किए हैं उतना ही में आप दूसरे पद से भी गुना करना होगा, यानी एक्स स्क्वायर गुने वन बराबर क्या आएगा, एक्स स्क्वायर आएगा, तो प्लस एक्स स्क्वायर कर देंगे। ठीक, अब चूँकि इसमें से हमको इसको घटाना है तो यह साइन इसका बदल जाएगा, यानी यह प्लस है तो यह माइनस हो जाएगा, यह भी प्लस है तो यह माइनस हो जाएगा। एक्स क्यूब में से एक्स क्यूब जाएगा तो यह कट के शून्य हो जाएगा। अब देखिए थ्री एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर जाएगा तो क्या बच जाएगा, यानी थ्री एक्स स्क्वायर में से वन एक्स स्क्वायर जाएगा, यह एक्स स्क्वायर सिर्फ है, इसका मतलब क्या है, यह वन एक्स स्क्वायर है। ठीक है, थ्री एक्स स्क्वायर में से वन एक्स स्क्वायर जाएगा तो क्या हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर बच जाएगा।
और ऊपर से क्या उतर गया, plus three x plus one. अब देखिए हम फिर इस पहले पद में इस पहले पद से क्या करेंगे, ये इस पहले पद में इस पहले पद से भाग देंगे। देखिए एक्स में जब आप एक्स में आप कितना से गुना करेंगे कि आपको दो एक्स स्क्वायर आ जाएगा। तो आप ध्यान दीजिए एक्स में दो एक्स से जब आप गुना करेंगे तो आपको क्या आएगा, दो एक्स स्क्वायर आ जाएगा। दो एक्स गुने एक्स बराबर क्या होगा, दो एक्स स्क्वायर। अब हम पहला पद में जितना से गुना किए थे उतना ही में हम दूसरा पद से भी गुना कर देंगे, यानी प्लस दो एक्स गुने प्लस वन बराबर क्या हो जाएगा, प्लस दो एक्स हो जाएगा। हमको इस पद में से इस पद को घटाना है तो इसका साइन बदल जाएगा, यहाँ प्लस है तो माइनस हो जाएगा, यहाँ प्लस है तो यहाँ भी माइनस हो जाएगा। दो एक्स स्क्वायर में से दो एक्स स्क्वायर कट के शून्य हो गया। तीन एक्स में से दो एक्स जाएगा तो एक्स बच जाएगा, प्लस वन उतर गया ऊपर से, ठीक। अब देखिए x plus one x plus one, जब आप प्लस वन से भाग देंगे, ठीक है, ये एक्स प्लस वन में एक्स से गुना करेंगे तो यह आपको कितना आ जाएगा, एक्स प्लस वन आ जाएगा, ठीक। इस पद में से जब इस पद को आप घटाएंगे तो साइन बदल जाएगा, ठीक। एक्स में से एक्स गया शून्य, एक में से एक गया शून्य। तो आपसे प्रश्न में क्या पूछा गया था, शेषफल ज्ञात करने के लिए, तो इसका शेषफल क्या होगा, शून्य, ठीक है, क्या होगा शेष, शून्य होगा। अब देखिए आपका अगला प्रश्न है एक का दो, आपको इस bahupad में कितना से भाग देना है, एक्स माइनस एक बटा दो से भाग देना है। तो हम एक्स माइनस एक बटा दो को हम ऐसे लिख लिए हैं जैसे भाग बनाते हैं, और इसको हम भाज्य के रूप में यहाँ पर लिख लिए हैं, ठीक। अब हम क्या करेंगे, इसका जो पहला पद है इसके पहले पद में हम क्या करेंगे, इस, इसके पहले पद से भाग देंगे, ठीक है। अब जैसा कि हम बाकी सभी प्रश्नों में करते आए हैं, हम सिर्फ पहले पद को ही ध्यान में रखते हैं, ठीक। तो x में आप कितना से गुणा गुना करें कि x क्यूब आ जाए, तो x में जब आप एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे, ठीक है, गलती लिखा गया, एक्स स्क्वायर से आप गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, एक्स क्यूब आ जाएगा, ठीक। अच्छा, जितना में आप पहले पद से क्या किए हैं, गुना किए हैं, उतना ही में आपको अब दूसरे पद से भी गुना करना पड़ेगा, ठीक। यानी एक्स स्क्वायर गुने माइनस एक बटा दो क्या हो जाएगा, माइनस एक बटा दो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब चूंकि हमको इस पद में से इस पद को घटाना है तो इसका साइन बदल जाएगा, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस हो जाएगा। एक्स क्यूब में से एक्स क्यूब गया, यहाँ कट के शून्य हो गया, ठीक। अब देखिए थ्री एक्स स्क्वायर में से एक बटा ये थ्री एक्स स्क्वायर प्लस एक बटा दो एक्स स्क्वायर, यानी थ्री एक्स स्क्वायर प्लस एक बटा दो एक्स स्क्वायर, यही होगा घटाने, ये घटाने पर, ठीक। इसको हम बाद में ये जोड़ लेंगे, ठीक।
और बाकी क्या करते हैं, बाकी के पदों को भी हम उतार लेते हैं पीछे। कितना है बच गया हमारा, three x plus one plus three x plus one. आप गौर से समझते जाएंगे। अब देखिए जब आप इस दोनों को जोड़ेंगे थ्री एक्स स्क्वायर प्लस ये प्लस हाफ एक्स स्क्वायर, ठीक है, तो यह हो जाएगा सात बटा दो एक्स स्क्वायर, ठीक है, सात बटा दो एक्स स्क्वायर। अब बटा पर वाला जोड़ करके देख लें, है ना, तीन प्लस एक बटा दो क्या हो जाएगा, सात प्लस सात बटा दो एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, plus three x plus one. अब जो हमारा यह उतरा, अब हम क्या करेंगे, फिर इसके पहले पद में इसके पहले पद से हम भाग देंगे, ठीक। तो आप x में कितना से गुना करेंगे कि सात बटा दो एक्स स्क्वायर आएगा, तो आप x में सात बटा दो एक्स से जब आप गुना करेंगे तो एक सात बटा दो एक्स गुने एक्स बराबर क्या हो जाएगा, सात बटा दो एक्स स्क्वायर, ठीक। अब हमको क्या करना पड़ेगा, फिर इस पद को दूसरे पद से भी गुना करना पड़ेगा, यानी सात बटा दो एक्स गुने माइनस एक बटा दो क्या हो जाएगा, सात बटा दो गुने माइनस तो प्लस और माइनस माइनस हो जाएगा, ठीक है, और सात बटा दो गुने एक बटा दो हो जाएगा माइनस सात बटा चार, ठीक, एक्स गुने एक, ये एक बटा दो तो सात बटा चार हो ही गया, अब एक्स है तो एक्स लिखा जाएगा, ठीक। यानी सात बटा दो एक्स में जब आप माइनस एक बटा दो से गुना करेंगे, गुना करके देख लिया आपको आएगा माइनस सात बटा ये चार एक्स, ठीक है। अब चलिए, अब हमको क्या करना है, इस पद में से इस पद को घटाना है, तो घटाना है तो साइन बदल जाएगा, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस हो जाएगा। यहाँ सात बटा दो एक्स स्क्वायर माइनस सात बटा दो एक्स स्क्वायर, यह काट के शून्य हो गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसमें से इसको घटा देंगे, तीन एक्स घटाओ सात, ये सात बटा चार एक्स, ठीक है। तो यह चूँकि साइन बदल गया हुआ है तो यह क्या हो जाएगा, तीन एक्स, यहाँ माइनस था ये प्लस हो चुका है, प्लस सात बटा चार एक्स, अब ऊपर से उतर जाएगा कितना, प्लस वन, ठीक। अब देखिए आप तीन एक्स जब में आप सात बटा चार एक्स जोड़ेंगे तो बटा पर वाला जो जोड़ होता है उसे आप जोड़ कर देख लें, तीन एक्स प्लस सात बटा चार एक्स क्या हो जाएगा आपको उन्नीस बटा चार एक्स, ठीक है, प्लस वन, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसका जो पहला पद है फिर इसके इसके पहले पद में इसके पहले पद से भाग देंगे, ठीक है। तो इसका पहला पद कितना है, उन्नीस बटा चार एक्स, ठीक, इसका पहला पद कितना है एक्स, तो एक्स में आप कितना से गुना करें कि उन्नीस बटा चार एक्स आ जाएगा, तो एक्स में आप उन्नीस बटा चार से गुना करेंगे तो आपको क्या हो जाएगा, उन्नीस बटा चार गुने एक्स बराबर उन्नीस बटा चार एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए उन्नीस बटा चार गुने, फिर आपको दूसरे पद से भी गुना करना पड़ेगा, है ना, तो उन्नीस बटा चार गुने माइनस एक बटा दो यह हो जाएगा आपको माइनस उन्नीस बटा आठ, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ देखिए, अब आपको क्या करना है, इसका जो पहला पद है यानी यह पद, इस पद में से आपको इस पद को क्या करना है, घटाना है। तो घर जब घटाइएगा तो इसका साइन बदल जाएगा, यह प्लस है तो माइनस हो जाएगा, या माइनस है तो प्लस हो जाएगा। यह कट के शून्य हो गया, क्या बच गया आपका, एक प्लस उन्नीस बटा अट्ठारह, ठीक है। तो इसको आप जोड़ दे, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। जब आप इसको जोड़ेंगे तो यह कितना हो जाएगा, ये उन्नीस बटा अठारह नहीं, उन्नीस बटा आठ होगा, ठीक है। यह हो जाएगा आपका आठ, एक में आप आठ से गुना करेंगे तो एक अठे आठ हो जाएगा, आठ इकाई आठ प्लस फिर आठ इकाई आठ तो उन्नीस इकाई उन्नीस, उन्नीस और आठ हो जाएगा सत्ताईस। जब आप इस दोनों को जोड़ेंगे बटा पर वाला जोड़ में तो आपको कितना हो जाएगा, सत्ताईस बटा आठ। यह आपका क्या आ गया, यह आपका आ गया शेष, ठीक। तो ऐसे ही हम क्या करेंगे, हल करेंगे। अब देखिए आपका अगला प्रश्न है पहला का तीन, इसमें आपको इस bahupad में आपको कितना से गुना भाग करना है, एक से भाग करना है, ठीक। तो हम एक से वैसे ही जैसे भाग बनाते हैं वैसे ही लिख दिए हैं, ठीक। हम क्या करेंगे, पहले पद से हम भाग करते हैं। इसका जो पहला पद है उसमें हम इस पद से भाग करेंगे, इसमें तो एक ही पद है तो हमको इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं है। तो एक्स में आप कितना से गुना करें कि एक्स क्यू आ जाए, तो एक्स में आप एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, एक्स क्यू आ जाएगा। एक्स स्क्वायर गुने एक्स बराबर एक्स क्यू, ठीक है। अब इसमें यह घटेगा तो यह क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ठीक। ऊपर से क्या उतर गया आपका, three x square plus three x plus one. अब फिर आपको इस थ्री एक्स स्क्वायर में इसके पर इस पद से भाग करना है, तो इस एक्स में आप कितना से गुना करेंगे कि थ्री एक्स स्क्वायर आ जाएगा, तो आप थ्री एक्स से गुना करेंगे तो आपको आ जाएगा थ्री एक्स गुने एक्स थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब इसमें से इसको घटाना है तो यह प्लस है तो यह माइनस हो जाएगा, ठीक। थ्री एक्स स्क्वायर में से थ्री एक्स स्क्वायर गया, यह कट के शून्य हो जाएगा। ऊपर से क्या उतर गया, थ्री एक्स प्लस वन, ठीक है। अब फिर इस एक्स में कितना से आप गुना करेंगे कि थ्री एक्स आ जाएगा, तो आप एक्स में थ्री से गुना करेंगे तो थ्री गुने एक्स हो जाएगा थ्री एक्स, ठीक है। अब इसमें से यह घटेगा तो यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस हो जाएगा। थ्री एक्स में से थ्री एक्स गया, यह कट के शून्य हो जाएगा, ऊपर से क्या उतर जाएगा एक, ठीक। तो यह एक आपका क्या हो गया, शेष हो गया, शेषफल आ गया, ठीक है। यही आपको ज्ञात करना है। अब देखिए आपका अगला प्रश्न है चार नंबर, पहला का चार, जिसमें आपको इसमें कितना से भाग देना है, एक्स प्लस पाई से भाग देना है। तो देखिए इसको हम कैसे भाग देंगे, एक्स प्लस पाई को हम इधर भाजा के रूप में लिख लेंगे और भाज्य के रूप में हम इसको इस bahupad को लिख लेंगे। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहला जो पद है हमारा है ना, इसको हम इसके सबसे पहले पद से भाग देते हैं। आप जैसा कि सब पिछले सभी प्रश्नों में करते हैं वैसे ही बनाएंगे इसको भी। तो एक्स में आप कितना से गुना करेंगे कि आपको एक्स क्यू एक्स क्यू आ जाएगा, तो एक्स में आप एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो आपको आ जाएगा एक्स क्यूब। ठीक, अब चूंकि पहले पद से आप एक्स स्क्वायर में गुना करके एक्स क्यूब लाए हैं, तो ऐसे ही आपको क्या करना पड़ेगा, एक्स स्क्वायर को इसके दूसरे पद से भी गुना करना पड़ेगा। तो कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर गुना पाई बराबर पाई एक्स स्क्वायर। हम क्या करेंगे, इसको घटा देंगे, है ना। घटाएंगे तो यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस, साइन बदल जाएगा। एक्स क्यूब में से एक्स क्यूब कट के शून्य हो गया, यहाँ आपको हो गया। और देखिए चूँकि तीन में से पाई घटेगा नहीं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ देखिए तीन माइनस पाई को लिख लेंगे और एक्स स्क्वायर को कॉमन ले लेंगे। ठीक, तीन माइनस पाई लिख लेंगे और यह जो एक्स स्क्वायर है इसको हम एक्स स्क्वायर अलग रहने देंगे। ठीक है, अब बच गए ऊपर का सभी को हम उतार लेंगे, plus three x plus one. अब देखिए हम क्या करेंगे, इसके पहले पद हमको ये लाने के लिए, हम इसे भाग देने के लिए हम क्या करेंगे, हम इस एक्स में कितना से गुना करेंगे कि three minus pi x square आ जाए। तो आप ध्यान दीजिए, एक्स में आप थ्री माइनस पाई एक्स से गुना करेंगे, ठीक है, थ्री माइनस पाई एक्स गुने एक्स बराबर क्या हो जाएगा, three minus pi x square. ठीक, अब चूंकि इसमें आप पहले पद से गुना किए हैं, अब इतना ही में आपको इस पाई से भी गुना करना पड़ेगा। ठीक है, तो क्या हो जाएगा आपका, प्लस पाई गुने थ्री माइनस पाई एक्स, यानी पाई गुने थ्री माइनस पाई एक्स हो गया। अब आप क्या करेंगे, इतना में इसको घटा देंगे जैसा कि आप करते आए हैं। यहाँ देखिए प्लस है तो माइनस हो जाएगा, यहाँ प्लस है तो माइनस हो जाएगा। देखिए इतना में से तो इतना घट के शून्य हो जाएगा। ठीक, अब देखिए three x minus pi into three minus pi x, ठीक है, इतना ही होगा। तो आप क्या करेंगे, इस एक्स को कॉमन ले लेंगे एक तरफ, ठीक है, आप इधर ले लेते तब चाहे इधर ले लेते तब, और एक और तीन और इस सबको क्या करेंगे, एक तरफ अंदर ले लेंगे। तो क्या है, यहाँ पे देखिए तीन है, ठीक, यहाँ देखिए घटाव है, यहाँ पाई गुने तीन क्या हो जाएगा, तीन पाई हो जाएगा। ठीक, और यहाँ देखिए पाई गुने माइनस पाई क्या हो जाएगा, minus minus plus pi square हो जाएगा। ठीक, इन सभी को जब आप ब्रैकेट में ले लेंगे तो यह एक्स और यह एक्स क्या हो जाएगा, यह एक तरफ कॉमन आ जाएगा। ठीक है, आप ध्यान से इसको देखें, इस तीन को हम एक तरफ लिए हैं और घटाओ है ना, पाई गुने तीन माइनस पाई है, तो घटाओ पाई गुने तीन क्या हो जाएगा, माइनस तीन पाई होगा। ठीक, फिर माइनस पाई गुने माइनस पाई क्या हो जाएगा, minus minus plus pi square हो जाएगा। ठीक, अब चूंकि इसमें भी एक्स था, इसमें भी एक्स था, तो हम इस सभी को ब्रैकेट में लेके हम एक्स को कॉमन ले लिए हैं। अब हमारा क्या बच गया, प्लस वन बच गया, तो प्लस वन हम ले लेंगे। ठीक, अब आप देखें कि इतना इस एक्स में कितना से गुना करेंगे कि आपको इतना आ जाएगा। तो आप ध्यान से देखिए, इस इतना से जब आप गुना करेंगे इस एक्स में तो आपको इतना एक्स आ जाएगा, ठीक है, प्लस तीन माइनस तीन पाई प्लस पाई स्क्वायर, ठीक है। जब आप इतना में इस एक्स से गुना करेंगे तो आपको इतना ही आ जाएगा, तीन माइनस तीन pi plus pi square x, इतना एक्स से गुना करेंगे तो, ठीक है। <clears throat> अब देखिए इतना में आप एक्स से गुना किए हैं तो आप अब अब आपको इतना ही में पाई से भी गुना करना पड़ेगा, प्लस पाई गुने पाई में गुना करना पड़ेगा आपको कितना से, इतना से, यानी तीन माइनस तीन पाई प्लस पाई स्क्वायर हो गया। अब यह घटेगा, देखिए यह जब घटेगा तो यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस हो जाएगा, या तो कट के शून्य हो गया, ठीक। क्या बच गया आपका, एक माइनस, यहाँ एक है तो एक हो जाएगा, माइनस पाई है तो हम क्या करेंगे, इस पाई से गुना करते चल जाए सब में, क्या हो जाएगा, तीन पाई हो जाएगा, पाई गुने तीन, तीन पाई, ठीक। फिर <clears throat> यहाँ देखिए पाई गुने माइनस तीन पाई क्या हो जाएगा, माइनस तीन पाई स्क्वायर, फिर पाई गुने पाई स्क्वायर क्या हो जाएगा, प्लस पाई क्यू हो जाएगा, ठीक है। तो यह आपका क्या आ गया, शेष आ गया। अब आप इसी को माइनस को इस सब में गुना कर देंगे तो यह हो जाएगा आपको वन माइनस गुने तीन पाई हो जाएगा माइनस तीन पाई, ठीक, माइनस माइनस प्लस तीन पाई स्क्वायर, फिर माइनस गुने प्लस माइनस पाई क्यू, ठीक। तो यह जो आया यह आपका क्या हो जाएगा, यह आपका हो जाएगा शेषफल, ठीक है। तो आशा है आप समझ गए होंगे, ऐसे ही हल करेंगे। देखिए आपका अगला प्रश्न है एक का पाँच, आपको इस बहुपद में कितना से भाग देना है, पाँच प्लस दो एक्स से भाग देना है। तो देखिए यह पाँच प्लस दो एक्स जो है इसको हम क्या करेंगे, बहुपद के ये घात के घटते क्रम में इसको हम सजा देंगे, यानी दो एक्स प्लस पाँच कर देंगे, इस पाँच प्लस दो एक्स को दो एक्स प्लस पाँच कर देंगे। अब हमें क्या करना है, इसको हम भाजक बना देंगे और यह भाज्य हो गया हमारा यह बहुपद। और अब हमको क्या करना है, इसमें इस, इसमें इससे भाग देना है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसका जो पहला पद है इस पहले पद में हम इसके पहले पद से भाग देंगे। तो दो एक्स में आप कितना से गुना करेंगे कि एक्स क्यू आ जाएगा, ठीक। तो दो एक्स में आप एक बटा दो एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे, ठीक है। तो ध्यान दीजिए यहाँ एक बटा दो एक्स स्क्वायर गुने दो एक्स, यह क्या हो जाएगा, एक बटा दो से दो कट के एक हो जाएगा, ठीक, और एक्स स्क्वायर गुने एक्स एक्स क्यूब हो जाएगा। ध्यान से समझिएगा इसको कि एक बटा दो से में जब आप दो से गुना करेंगे तो दो और एक बटा दो कट के शून्य एक, ये एक हो जाएगा, ठीक, और आपका क्या बच गया, एक्स गुने एक्स स्क्वायर, तो एक्स क्यूब हो गया, ठीक है। अब चूंकि पहले पद में आप इतना से गुना किए हैं तो अब दूसरे पद में भी आपको इतना ही से गुना करना पड़ेगा, यानी एक बटा दो एक्स स्क्वायर गुने पाँच क्या हो जाएगा, पाँच बटा दो एक्स स्क्वायर हो गया। अब हमको इस बहुपद, इस पूरे पद में से क्या करना है, इस दोनों को घटाना है, तो यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस, यहाँ भी प्लस है तो यहाँ माइनस, एक्स क्यूब में से एक्स क्यूब कट के शून्य हो गया, तीन एक्स स्क्वायर माइनस पाँच बटा दो एक्स स्क्वायर, यह कितना हो जाएगा, तीन माइनस पाँच बटा दो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। और ऊपर से कितना उतर जाएगा, प्लस तीन एक्स प्लस एक। ध्यान दीजिए तीन में से पाँच बटा दो को जो आप घटाएंगे, यानी बटा पर वाला जो घटाव होता है वैसे घटाएंगे, तो यह आपको हो जाएगा एक बटा दो एक्स स्क्वायर, ठीक, प्लस तीन एक्स प्लस एक। अब हम क्या करेंगे, इसका जो पहला पद है इसमें हम कितना से गुना करें कि यह इतना आ जाए, ठीक। तो ध्यान दीजिए दो एक्स में जब आप एक बटा चार से गुना करेंगे, ठीक है, एक बटा चार एक्स से, ठीक, तो एक बटा, अब ध्यान दीजिए एक बटा चार गुने दो यह हो जाएगा, यह दो से चार दो मरतबे में कट जाएगा, यानी यह हो जाएगा एक बटा दो, ठीक है, और एक्स गुने एक्स हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक, यानी दो एक्स गुने एक बटा चार एक्स जब आप को गुना करेंगे तो यह हो जाएगा आपका एक बटा दो एक्स स्क्वायर। अब चूंकि पहला पद में आप इतना से गुना किए थे, अब एक बटा चार एक्स को पाँच में भी गुना करना पड़ेगा, तो यह हो जाएगा पाँच बटा चार एक्स हो जाएगा प्लस इतना ही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इस पद में से हमको क्या करना है, इसको घटाना है, तो यहाँ प्लस है तो माइनस हो जाएगा, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस हो जाएगा, एक बटा दो एक्स स्क्वायर में से एक बटा दो एक्स स्क्वायर घट के शून्य हो गया। अब देखिए तीन एक्स माइनस पाँच बटा चार एक्स हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा तीन एक्स, तीन हम रहने देंगे, एक्स को कॉमन ले लेंगे, तीन घटाओ पाँच बटा चार कर लेंगे, और यह जो एक्स है दोनों में एक्स को, एक्स को हम कॉमन ले लेंगे, हो गया। प्लस वन है तो प्लस वन इधर लिख देंगे, प्लस वन ऊपर से उतर जाएगा ऐसे ही। अब देखिए तीन में से पाँच बटा चार घटेगा तो क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा सात बटा चार हो जाएगा, सात बटा चार एक्स प्लस वन, ठीक है।
अब देखिए कि इस दो एक्स में आप कितना से गुना करेंगे कि सात बटा चार एक्स आ जाए आपको। तो दो एक्स में जब आप सात बटा आठ से गुना करेंगे, ठीक है, तो आपको आ जाएगा सात बटा चार एक्स, ठीक है। ध्यान दीजिए, दो एक्स गुने सात बटा आठ, देखिए दो से जो आठ है यह चार मरतबे कट जाएगा, ठीक है, तो यह क्या बच गया आपका सात बटा चार बच गया, और गुने एक्स तो सात बटा चार एक्स हो गया। अब चूंकि पहला पद से आप इतना में गुना किए हैं तो अब सात बटा आठ में आपको पाँच से भी गुना करना पड़ेगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, पाँच सते सात पचे पैंतीस बटा आठ। तो अब देखिए क्या करेंगे हम, इस पद में से इस पद को घटाएंगे तो यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस। देखिए सात बटा चार एक्स में से सात बटा चार एक्स गया तो यह कट के शून्य हो जाएगा, एक घटाओ एक, ये पैंतीस बटा आठ हो जाएगा, एक घटाओ पैंतीस बटा आठ। अब इस अब इसको बटा पर वाला जो घटाव बनाते हैं वैसे ही इसको क्या करें, बना ले। एक में से जब पैंतीस बटा आठ को जब आप घटाएंगे तो यह हो जाएगा हो जाएगा आपका माइनस सत्ताईस बटा आठ, ठीक है। कितना हो जाएगा, माइनस सत्ताईस बटा आठ। यही आपका क्या हो गया, शेष, ठीक है। प्रश्न आपका दो number, x cube minus a x square plus six x minus a को एक्स माइनस ए से भाग देने पर शेषफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो एक्स माइनस ए को हम भागफल के रूप में, ये भागफल कर रहे हैं, भाजक के रूप में यहाँ पर लिख लेंगे और भाज्य के रूप में इसको हम लिख लेंगे। अब देखिए हम कैसे भाग देते हैं, तो एक्स में आप कितना से गुना करें कि इसका एक्स क्यू आ जाए, ठीक। हम पहले पद में इसके पहले पद से भाग देते हैं सबसे पहले। तो एक्स में आप कितना से गुना करेंगे कि एक्स क्यू आ जाएगा, तो एक्स में आप एक्स एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे तो यह आपको आ जाएगा एक्स क्यू, ठीक। अब चूंकि पहले पद में आप एक्स स्क्वायर से गुना किए हैं तो दूसरे पद में भी एक्स स्क्वायर से ही गुना करना पड़ेगा। तो एक्स स्क्वायर गुने माइनस ए क्या हो जाएगा, माइनस ए एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब चूंकि इसमें से आपको घटाना है इसको, तो यहाँ प्लस है तो माइनस हो जाएगा, यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस हो जाएगा, ठीक। एक्स क्यू में से एक्स क्यू गया, कट के शून्य हो गया। देखिए minus a x square plus a x square, यह भी दोनों कट के शून्य हो गया, घट के शून्य हो गया, ठीक। एक minus a square plus a x square, और ऊपर से क्या उतर गया आपका सिक्स एक्स माइनस ए, ठीक है। अब देखिए हम क्या करेंगे, इसके पहले पद में इसके पहले पद से भाग देंगे, तो यानी x में कितना से गुना करें कि सिक्स एक्स आ जाए, तो x में आप प्लस सिक्स से गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा आपको सिक्स एक्स, ठीक। अब चूंकि सिक्स से पहले पद में गुना किए हैं तो दूसरे पद में भी आपको छः से ही गुना करना पड़ेगा, तो यह क्या हो जाएगा, छः गुने माइनस ए बराबर माइनस छः ए हो जाएगा, ठीक, अब चूंकि आपको इसमें से इसको घटाना है तो इसका साइन बदल जाएगा, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ माइनस हो तो यहाँ प्लस हो जाएगा। छः एक्स में से छः एक्स घट के शून्य हो गया। ठीक, अब देखिए माइनस ए प्लस छः ए यानी माइनस ए प्लस छः ए, आप जब इसको छः ए माइनस ए में छः ए जोड़ेंगे तो यह क्या हो जाएगा आपको पाँच ए हो जाएगा, माइनस पाँच ए हो जाएगा, नहीं पाँच ए हो जाएगा। ठीक, देखिए छः ए प्लस में है और माइनस ए ये माइनस में है, तो यह छः ए में से माइनस ए घट जाएगा तो क्या बच जाएगा, पाँच ए बच जाएगा। तो यही आपका क्या हो गया, शेष हो गया। ठीक है, अगला प्रश्न है तीन नंबर, जांच कीजिए कि सात एक्स कॉमा तीन एक्स क्यू प्लस सात एक्स का एक गुणनखंड है या नहीं, यानी यह bahupad इस bahupad का गुणनखंड है या नहीं। देखिए आपको इस प्रश्न में तीन नंबर में आपको क्या करना है, आपको पता करना है कि यह bahupad इस bahupad का गुणनखंड है या नहीं। तो उदाहरण से आप समझिए कि आपसे कोई पूछे कि तीन जो है सात का गुणनखंड है या नहीं, तो आप कैसे, आप तो ऐसे ही बता देंगे कि यह तीन सात का गुणनखंड नहीं है। क्यों? क्योंकि तीन के पहाड़ा में सात नहीं है, है ना। इसका मतलब क्या हुआ, इसका और भी एक उपाय है, आप यह भी कहेंगे कि सात में जब आप तीन से भाग देंगे तो शेष शून्य नहीं होगा, यानी तीन दूना छः, सात में छः हो गया एक। देखिए सात में जब आप तीन से भाग दिए तो शेष आपका क्या आया, एक आया, यह शून्य नहीं आया। ठीक, इसलिए यह तीन जो है सात का गुणनखंड नहीं है। अच्छा, अगर यही आपसे कोई पूछे कि तीन जो है यह छः का गुणनखंड है या नहीं, तो आप बोलेंगे हाँ। क्यों? क्योंकि तीन के पहाड़ा में छः है। ठीक, अच्छा, और दूसरा यह भी उपाय है कि छः में जब आप तीन से भाग देंगे तो शेष क्या होगा, शून्य हो जाएगा, यानी तीन दूना छः, शेष क्या हो गया, शून्य हो गया। तो जब शेष शून्य हो गया इसका मतलब तीन जो है छः का गुणनखंड है। ठीक, तो इसमें भी हम क्या करेंगे, इस bahupad में इसे भाग देंगे और देखेंगे कि शेष शून्य आ रहा है या नहीं। अगर शेष शून्य आ गया मतलब यह जो है इसका गुणनखंड है। तो देखिए भाग देकर हम देखते हैं, हम भाज्य के रूप में इसको लिख लेते हैं तीन x cube plus seven x सात एक्स, इसमें हम भाग देंगे सात प्लस तीन एक्स से। अब देखिए सात प्लस तीन एक्स जो है इसको हम थोड़ा उल्टा कर लेंगे, तीन एक्स प्लस सात कर देंगे। आपको हम बता चुके हैं कि जब भी हम bahupad का भाग बनाते हैं तो हम क्या करते हैं, बहु bahupad का जो घात होता है उसको सजा लेते हैं, यानी बड़ा घात पहले उसके बाद छोटा घात, ठीक, ऐसा ही करते चल जाते हैं। तो देखिए तीन एक्स प्लस सात में हम इसमें इतना भाग देंगे, हम क्या क्या करेंगे, पहले पद में इसके पहले पद से भाग देते हैं। तो इसका जो पहला पद है तीन एक्स, इसमें आप कितना से गुना करेंगे कि तीन एक्स क्यू आ जाएगा, तो एक्स स्क्वायर से जब आप गुना करेंगे तो आपको कितना आ जाएगा, तीन एक्स क्यू। ठीक, तीन एक्स गुने एक्स स्क्वायर बराबर तीन एक्स क्यू। अब चूंकि इसमें आप एक्स क्यू से गुना किए हैं तो दूसरे पद में भी एक्स, ये एक्स के स्क्वायर से गुना किए हैं तो दूसरे पद में भी आपको एक्स स्क्वायर से ही गुना करना पड़ेगा। तो यानी सात गुने एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, सात एक्स स्क्वायर।
ठीक है। अब तीन यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस हो जाएगा, भाग में घटता है ऊपर से नीचे, ठीक। या तो कट के शून्य हो गया, घट के, है ना, तीन एक्स क्यूब माइनस तीन एक्स क्यूब घट के शून्य हो गया। सात एक्स घटाओ सात एक्स स्क्वायर, सात एक्स घटाओ सात एक्स स्क्वायर, ये तो नहीं घटेगा क्योंकि यहाँ एक्स है, यहाँ एक्स स्क्वायर हो गया। अब देखिए हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सजा लेंगे। या देखिए बड़ा घात पीछे आ गया और छोटा घात आगे है, इसको हम आगे कर लेंगे, माइनस सात एक्स स्क्वायर और प्लस सात एक्स को पीछे कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, इसके पहले पद में इसके पहले पद से भाग देंगे, यानी तीन एक्स में आप कितना से गुना करें कि सात एक्स स्क्वायर आ जाए, ठीक है। तो तीन एक्स में आपको तीन एक्स में सात बटा तीन एक्स जब आप गुना करेंगे तो यहाँ देखिए तीन और तीन क्या होगा, कट जाएगा, आपका क्या बच जाएगा, सात एक्स गुने एक्स एक्स स्क्वायर माइन सात एक्स स्क्वायर। अब चूंकि यहाँ देखिए पहले माइनस आया तो आपको माइनस लाना होगा, है ना, तो आप यहाँ माइनस कर देंगे, यहाँ प्लस नहीं करेंगे। यहाँ जब माइनस कर देंगे तो यह क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक। अब देखिए पहले पद में इतना से गुना किया, दूसरे पद में आपको इतना ही से गुना करना पड़ेगा, तो कितना हो जाएगा, सात गुने माइनस सात बटा तीन एक्स हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, ठीक है, सात सत्ते उनचास बटा तीन एक्स, ठीक। अब यहाँ माइनस है तो प्लस हो जाएगा, यहाँ माइनस है तो प्लस हो जाएगा। घटाव में हम ऐसा ही करते हैं, ऊपर से नीचे घटाते हैं तो साइन बदल लेते हैं, बदल लेते हैं। तो सात एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स स्क्वायर घट के शून्य हो गया। यहाँ देखिए सात एक्स प्लस उनचास बटा तीन एक्स, यह कितना हो जाएगा, सात एक्स प्लस उनचास बटा तीन एक्स। जब आप इसको जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा सत्तर बटा तीन एक्स, ठीक है। आप बटा पर वाला जोड़ करके देख ले कितना आएगा, इस दोनों को जोड़ने पर सत्तर बटा तीन एक्स। तो यहाँ देखिए शेषफल यह है आपका, यह शेषफल तो शून्य तो नहीं है, है ना, यह आपका क्या है, यह शेष है, ठीक। अगर शेष शून्य आता तब हम समझते कि यह इसका गुणनखंड है, चूँकि हमारा शेष शून्य नहीं आया, ठीक है, इसलिए इसका यह गुणनखंड नहीं है। तो हम क्या लिखेंगे, सात प्लस तीन एक्स, तीन एक्स क्यूब प्लस सात एक्स का गुणनखंड नहीं है, क्योंकि भाग देने पर शेष शून्य नहीं आया है, ठीक है। ऐसे ही हम इस प्रश्न को हल करेंगे। बच्चों यह था आपका प्रश्नावली 2.3। अगले टॉपिक बहुपदों का गुणनखंडन और प्रश्नावली 2.4 के साथ जल्द ही आपके समक्ष इसी तरह वीडियो के माध्यम से उपस्थित रहेंगे। तब तक आप अपना पढ़ाई जारी रखें और अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट करें, जो भी कुछ कहना चाहते हो प्लीज़ आप कमेंट करें और वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें, ठीक है। धन्यवाद।